समोसा खाना किसे पसंद नहीं होता है, सभी को पसंद होता है। तो जितना ज़्यादा पसंद खाना होता है ना, उससे कहीं ज़्यादा आसान है बनाना। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ एकदम छोटे छोटे से क्यूट से मिनी समोसा। इसका जो स्टफिंग करेंगे वो हम इसमें करेंगे पनीर। तो यहाँ पे ले लिए हैं हम ढाई सौ से तीन सौ ग्राम के बीच पनीर है, क्योंकि 200 ग्राम का पैकेट में था और बाकी कुछ एक्स्ट्रा पनीर बचा हुआ था वो भी हम इसमें ऐड कर दिए हैं। पनीर का समोसा ना बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा, एकदम झटपट बन के तैयार हो जाएगा बहुत ही जल्दी। तो यहाँ पे पनीर को अच्छे से घिस लिए हैं एकदम और उसे रख दिए हैं साइड में। और इधर ले लिए हैं हम यहाँ पे कुछ हरी मिर्च है, लहसुन की कली है, अदरक है। तो दो हरी मिर्ची है, चौदह से पंद्रह लहसुन की कली है और छोटा सा अदरक का टुकड़ा है। इसे अच्छे से इसमें कूट लेंगे। इसे कूट लेना ही है, मतलब मिक्सी में पीसा हुआ ठीक नहीं होगा, थोड़ा सा दरदरा सा ही रहेगा और बहुत अच्छे से कूट जाएगा। तो यहाँ पे इस तरीके से हम इसमें कूट लिए हैं। और तीखा मतलब आपको अपने अकॉर्डिंग बनाना है, ज़्यादा कम जैसा भी है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा ज़्यादा नहीं तीखा बना रहे हैं, मीडियम मीडियम रखेंगे। तो यहाँ पे हरी मिर्ची हम कम डाले हैं, आगे हम रेड चिली पाउडर का भी यूज करेंगे, इसलिए तीखा को थोड़ा बैलेंस बनाते हुए चल रहे हैं। अब चलते हैं आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पे पनीर को थोड़ा सा फ्राई करना है, तो इसके लिए रख दिए कढ़ाई, इसमें डालें थोड़ा सा तेल, उसमें डालें थोड़ा सा जीरा और ये जो हम अदरक लहसुन और हरी मिर्ची का जो कूट कर रखे थे वो डाल के अच्छे से एक दो मिनट तक भूनना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ ड्राई मसाले डालना है। तो यहाँ पे डाले हम थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर भी डाले हैं यहाँ पे, अच्छा मतलब एक चम्मच डाले हैं। इन सारी चीज़ों को डाल के मिला लेना है। उसके बाद यहाँ पे डाल देंगे पनीर और पनीर को डाल के अच्छे से तीन चार मिनट तक भून लेना है, क्योंकि पनीर डालने के बाद ना थोड़ा सा इससे मतलब पानी जैसा होगा तो इसे ड्राई कर लेना है इस तरीके से। तो यहाँ पे अच्छे से पनीर को भूनने के बाद लास्ट में डालेंगे नमक। नमक डाल के भी अच्छे से मिला लेंगे और सबसे लास्ट में जब गैस बंद करने वाले होंगे तब यहाँ पे ऐड करेंगे चाट मसाला, क्योंकि थोड़ा चटपटा तो चाहिए यहाँ पे। चाट मसाला नहीं है तो यहाँ पे आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं और हाँ गरम मसाला भी थोड़ा सा डलेगा। तो इन सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से भून लिए हैं। तो यहाँ पर स्टफिंग बहुत ही जल्दी झटपट तैयार हो जाएगा। अब इसे रख दिए हैं साइड में ठंडा होने के लिए, तब तक लगा लेते हैं यहाँ पे फटाफट डो। और यहाँ पे जो हम बना रहे हैं मैदे से बना रहे हैं समोसा। बहुत लोग सोच रहे होंगे कि हेल्दी है लेकिन मैदा है, तो समोसा मैदा का ही अच्छा लगता है। आटा का बनेगा बट ना आटा का फ्राई किया हुआ समोसा उतना ज़्यादा टेस्टी नहीं बनता है। उसे आप फिर ओवन में बेक करके खा सकते हैं या फिर एयर फ्राई कर सकते हैं, तभी अच्छा लगेगा। नहीं तो डीप फ्राई किया हुआ समोसा उतना अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए मैदा तो यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम एक कटोरी लिए हैं मैदा भर के, इसमें डाले हैं अजवाइन और अच्छा खासा यहाँ पे डाले हैं घी, चार पाँच चम्मच मोयन के लिए, क्योंकि इससे थोड़ा सा खास्तापन आएगा समोसे में। और इसे डाल के अच्छे से तीन चार मिनट तक इस तरीके से मिला लेना है, बहुत अच्छे से मिला लेना है। यहाँ पे जब अच्छे से मिल जाए उसका थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक सख्त सा डो लगाना है। डो मतलब नॉर्मल नहीं रखना है, गीला ढीला सा, थोड़ा सा सख्त सा लो लगाना, सॉरी <laughs> सख्त सा डो लगाना है यहाँ पे।
तो यहाँ पे डो लगकर रेडी हो गया और इसे थोड़ा ना पंद्रह मिनट के लिए रख देते हैं साइड में, ताकि अच्छे से और अच्छे से सेट हो जाए। और तब तक कर लेते हैं यहाँ पे एक चटपटा सा चटनी का तैयारी। तो ये जो हमारे हाथ में देख रहे हैं चाकू में, ये है टमाटर। यहाँ पे धनिया पत्ता और टमाटर की चटनी बनाएंगे। तो टमाटर को थोड़ा सा गैस पे फटाफट ऐसे रोस्ट कर लिए हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है इस तरीके से। इसका छिलका ऊपर का हटा के और यहाँ पे धनिया, लहसुन, हरी मिर्ची, टमाटर, जीरा, नमक डाल के एकदम चटपटा सा हो गया चटनी भी तैयार। तो बस अब इधर आगे कर लेते हैं जो आगे का प्रोसेस है, फटाफट इसको जल्दी से निपटा ही देते हैं समोसा को बनाकर। तो यहाँ पे इस तरीके से लोई को अच्छे से तोड़ लेते हैं। और हाँ, ये ध्यान रखना है कि जो इसका डो लगाएंगे ना वो थोड़ा सख्त ही लगाएं, तभी मतलब समोसा एकदम परफेक्ट बनेगा। यहाँ पे डो ना एकदम मेरा परफेक्ट लगा हुआ है। यहाँ पे इस तरीके से एक नींबू के साइज का यहाँ पे तोड़ कर इस तरीके से रख लिए हैं। यहाँ पे टोटल बॉल जो है दस है। तो क्योंकि हम यहाँ पे मिनी समोसा बनाएंगे तो दस से तो बीस समोसा बन ही जाएगा, क्योंकि इसका हम दो बनाने वाले इस तरीके से। तो यहाँ पे थोड़ा सा सूखा मैदा छिड़क के इस तरीके से बेल लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छे से गोल से बेल लिया, आप जैसे चाहें हॉरिजेंटल वर्टिकल <laughs> जैसे भी हो उस तरीके से कट कर लेना है। यहाँ पे लंबाई या चौड़ाई में जैसे भी यहाँ पे छोटे छोटे से कट कर लिए हैं और इस तरीके से पानी लगाकर इसे चिपका लेना है यहाँ पे, आप जैसे कि देख सकते हैं। और ये जो नीचे की कॉर्नर है ना, इसे ज़रूर चिपका देना है, नहीं तो क्या होगा इससे तेल घुस जाएगा अंदर, तो फिर और नहीं तो स्टफिंग भी निकलने का चांस रहेगा, इसलिए उसे पानी से ज़रूर चिपका दें। और इस तरीके से यहाँ पे दो चम्मच भरकर डाले हैं और बस यहाँ पे फिर ऊपर से पानी लगाकर अपोजिट साइड, जो अपोजिट है ना ये समोसा जहाँ भर रहे हैं उसके अपोजिट साइड ऐसे चिपका देना है, बहुत आसानी से चिपक जाएगा। और देख सकते हैं यहाँ पे समोसा के शेप में हो गया ना, बनाए कि नहीं आप लोग ज़रूर <laughs> बताइएगा। तो इस तरीके से करके फटाफट सारे समोसे को भर लेते हैं। और यहाँ पे हस्बैंड भी आ गए हैं तो वो देख रहे हैं और हंस भी रहे हैं कि कैसे भर रही है। तो एक भरने का वो भी कोशिश किए, लेकिन वो नाकाम रहे इन चीज़ों में। <laughs> तो यहाँ पे मैं दूसरा भी भर कर दिखा रही हूँ, है ना आसान, फटाफट एकदम भर जाएगा। तो इस तरीके से करके पहले सारे समोसों को एक साथ भर लेते हैं। भरकर तैयार कर लेंगे तो फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे इतना समोसा भरकर हो गया तैयार। आटा थोड़ा मेरा बच गया क्योंकि स्टफिंग कम था, तो बस इतना ही समोसा भरकर मतलब भरा है, बाकी जो मैदा बचा उसे हम साइड में रख दिए हैं, लास्ट में देखेंगे पपड़ी वगैरह कुछ बना लेंगे। और इधर रख दिए थे हम तेल गरम होने के लिए। तो तेल ना यहाँ पे अच्छे से गरम कर लिए और यहाँ पे छोटा सा लोई डालकर चेक कर लिए तो तेल अच्छे से गरम था। उसके बाद यहाँ पे एक एक करके समोसा यहाँ पे डाल दिए हैं, छः समोसा एक साथ डाले हैं। फ्लेम को कर दिए हैं कम और यहाँ पे ना कंटिन्यू इस तरीके से चलाते रहना है। फ्लेम अगर तेज़ रहेगा ना तो क्या होगा, समोसे पे बबल सा आ जाएगा। स्टार्टिंग में जो पहला समोसा हम डाले थे ना उस पर बबल सा थोड़ा आ गया, लेकिन बाद में मैं जब दूसरा तीसरा डाले तो क्योंकि उसको डालते ही चलाते रहे ना तो फिर उस पर कोई बबल नहीं आया, बहुत ही चिकना चिकना सा समोसा बना है। इन चीज़ों का ना थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देना है कि समोसा जब भी तले फ्लेम को एकदम कम रखें और एकदम कंटिन्यू चलाते रहें और तेल गर्म होना चाहिए, तो एकदम समोसा पे कोई बबल नहीं आएगा और बहुत ही अच्छा एकदम क्रिस्पी करारा सा समोसा बनेगा। लंबा टाइम तक आपका समोसा क्रंची सा बना रहेगा, मतलब तीन चार घंटे तो आराम से रहेगा। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखना है, फ्लेम को मीडियम रखना है एकदम। तो थोड़ा सा टाइम लगता है बट बहुत अच्छा बनेगा, एकदम परफेक्ट समोसा। आप हलवाई वगैरह को देखते होंगे ना, वो समोसे जब लेने जाते होंगे तो मतलब क्या होता है, उनके तेल गर्म होते हैं और वो कंटिन्यू चलाते ही रहते हैं समोसा डाल डाल के डाल डाल के इस तरीके से। तो वो हमेशा जब भी बनाते हैं ना एकदम मीडियम फ्लेम पे बनाते हैं। तो यहाँ पे दूसरा बैच भी डाल दिए हैं और बहुत अच्छे से बनकर समोसा तैयार हो गया। पहला एक दो पे बबल आया था क्योंकि ना तेल बहुत ज़्यादा गर्म था, तो इसके कारण जैसे समोसा डालें और उस पर बबल आ गया। लेकिन बाकी सब समोसा बहुत ही अच्छा एकदम चिकना सा और एकदम क्रंची सा बना है। तो यहाँ पे इतना सारा समोसा बनकर हो गया तैयार। साथ में है ये चटनी। तो कैसी लगी रेसिपी आप लोग ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। है ना बनाना बहुत आसान, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाएगा। तो आप लोग भी खाइए शाम के टाइम चाय के साथ समोसा। फिर मिलेंगे, बाय बाय।